नमस्का दोस्तों स्वागत है आप से काल आना डवर्स यूट्यूब चल पर इस वीडियो में हम बात करेंगे तमाम भरतियों की लेटरस अपडेट को लेकर तो वीडियो को लाइको शेयर करना बिल्कुल न भूलें साथ पर चैनल को सब्सक्राइब करना हो बैल आइकन को अपडेट है उसको हम यहां पर कवर कर लेते हैं तो यहां पर दोस्तों के सामने आजाएगा ओफिशल नोटिफिकेशन जिसके माध्यम से रिजल्ट आप से भी देख पाएंगे बार अपहल दोजार किसकी जो पैंस बिग्यप्ति वो जादी कर दिया गया उसी करमें जानक सब्सक्राइब बात करें अपने अगली अपडेट को लेकर जो की संबदित उत्तर प्रिद्रिस के संपूर्ट लॉक्डाउन को लेकर जहां सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना बुलें तो जैसे कि आप सभी को पता है कि कोचिंग सेंटर बंद कर दी गए वह ऐसे में लगाता है इसकी जो तारीक है बड़ा ही जानी है अब इसको लेकर लोगों के मन में सबसे बड़ा ड़ कहने की लोगडाउन को लेकर भी है हाला कि CM के माध्यम से क्या कहा गया वो आप सभी यह पर देख सकते हैं कि उत्तर बिदेष में क्लोगडाउन लगेंगा या नहीं सीम योगी मे ने कि बहने कसो लेकर समबार के जिबाग जिरोंग के अफसरी कर साथ में कृहने की सकत लाज़े में चिताया गया उन्होंने ये भी जान कई दीगी गलत फैमी पर ना रहा है, लोगडाउन नहीं लगाया जाएगा, साथ हो उनके मात्यम से बताया गया, कि हम आम जनता को मने नहीं देंगे, ऐसी जान कई आप सभी को देखने के लिए मिलती है, उसी करम है और भी तमाम जान कई आप सभी को यहां पर देखने के लिए मिल जाएंगी जो कि हई लेवल मीटिंग के बारे में संक्माद के बढ़ने के कारण उसके लिए जो समिच्छा बैठक देखने के लिए मिल दी उसमें तमाम जानकाई आप सभी को देखने के लिए मिलती है तो ऐसे में कहीं ने की जो चाहत लोगडाउन को लेकर परिशान थे या फिक लोग जो परिशान थे उन सभी के लिए CM के माध्यम से तो कहा गया है कि फिलाल जो सब्सक्राइब को लेकर पहले से बंद कर दिए जैसा कि आप सभी को पता है कि पहले मामला करने की पंदर अपरेल तक देखने के लिए मिल रही है लेकिन ऐसे में अगर बात की जाए लोगडाउन के बारे में तो फिलाल CM के माध्यम से जान कर दिए गई है जो कि है लोगड जो कि यह एड़ेट जूने सिच्छक भ्रती के बारे बहुत साइच परिच्छा को लेकर पोछ पर दोब्या की वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को जानकाई भी दी थी कि देश राम तक इसको लेका पर दिखाई से जो भी जानकाई निकलती आप सभी को दे दी जाएग अब उनके माध्यम से समझाया गया कि परिच्छा की तारीकों को लेकर जो फैसला है वो शासन को लेना है जैसा कि उनके माध्यम से बताया गया कि परिच्छा की तारीकों को लेकर है यहां से जो प्रस्ता पर बनाकर बेजा जाएगा परिच्छा के लिए शासन से अनुमती मिलते हैं इसकी जो कहिने की घोशना है वो आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगी मतलब एड़ेट जूनियर सिच्छक बरती को लेकर अभी कोई तारिक नेदायत नहीं हुई है लेकिन परिशा नेमक परिकारी का कहना है कि दो से लेकर आर्ट के बीच में ऐसा समय जावर पहिच्छा करवाने के लिए स्लोट खाली हो सकते हैं उसके बाद में आप सभी को बताएं कि आठ तारीक के बाद यहां पर पहिच्छा है नहीं होड़ सकती है ऐसी भी जानकाई देखने के लिए मिल रही है तो यहां पर PNP के माध्यम से फिलाल बताया कि अभी किसी तारी को नेदायत नहीं कह सकते हैं जब तक शार्सन के माध्यम से अनुमती ना मिल जाए क्योंकि इससे पहले बहुत सारी प्रस्ता बेज़े जाते हैं जिस पर कहने की मामले लटक जाता है तो यहां से एड़िट जूनियर सिच्छा बरती नई तारीकों लेकर फिलाल आप लोग यहां पिद्वश्ति च्शा करवाई जाएगी इसके बारे बांनी की को नेदायत टारीक यहां अधिकायों के माध्यम से नही दी गई है तो एड जूनियर शिच्छ वट्व वहां कर कि चली के दो से आर्ट की बीच में होने की प्रवल संभावना है बाकि इसको लेकर जैसे को अधिकारी गोष्णा होती है सबसे पहले जानकाई आप सभी को हमेशा की तो यह बात व्यादी एड़ेट जुनियर सिछक वरती के बारे में वहीं दूसी तर बात के अपनी अगली अपडेट को सब्सक्राइब कर देकर जो कि उन्हें तरजा सिछक वरती के बारे में लगाता चातों के मात्यां जो थर्ड चैन सूची का जो इंतजार वो किया जा रहा है उसी क्रव में आज की तारिक माहा निद्यसर को एक पत्र वेजा गया जो कि आप सुभी को देखने के लिए सब्सक्राइब से छूटे व्यर्तियों के लिए जो वेटिंग लगा करके बैठे हैं कि वेटिंग लेशन होगा उनकी यहां पर नई चैन सूची जारी की जाए जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं उसी कर्में यहां जो पत्र विजा गया है बार चार्ट दो जाए किसको तमाम चार्टों के माद्यान से ऐसे वे बहने की चार्टों को यहां पर कहना है कि जो रिस्पोंस मिला है शाषन के अधिगायों के वाधियों के वाधियं से कि सभी जिलों से BSA के माध्यम से डाटा वेज दिया गया है तो ऐसे में कि तमाम चात्तों के माध्यम से पहले महा निदेसक को जो पत्त है वो लिखा गया साथ में सोपा गया इसी के साथ दूसरा जो आप सभी को पत्त देखने के लिए मिलेगा सभी तो सिच्छा निदेसक को वेजा गया जो कि आप सभी को देखने के लिए मिलेगा लगाता चात्तों के माध्यम से पहास है कि आगामी समय के अंदर जल्दी से जल्दी थर्ट चैन सूची जारी करवा के जो चैन सूची के साथ में आप सभी की काउंसलिंग करवा ली जाए लेकिन ऐसे में शासन के अधिकाईयों के माध्यम से आस्वासन तो प्रोजिटिव मिले हैं लेकिन अगर हम बात कें डाटा के वाए में क्या कोई यहां पर एक्थपतों की कोई जानकाई दी गई है तो यहां पर शासन की अधिकाईयों के माध्यम से अधिकाई तो पर शासन की अभी तक शीटों की संक्या की जानकाई देखने के लिए नहीं मिली जैसा कि मैंने आप आप सभी को कहा भी था कि आज की दाई के मुलाकात होगी और जो भी जानकाई मिलेगी आपको देदी जाएगी तो ऐसे में कहिने की थर्ड चैन सूटी के लिए और साथ में काउंसलिंग के लिए पॉजिटिव रिस्पॉंस है लेकिन कब से शुरू होगी कब तक देखने के मिलेगी इसको लेकर अभी भी शंसे वरकार है अगर सब कुछ ठीक रहता है तो इसी हफते आप सभी को खुशका भी मिल सकती है लेकिन जो सबसे बटा दोड़ा होगा वो यही होगा कि सीटों की संक्या शासन के पास कोंचिये के नहीं तो इसके बाएं में जो भी आप यही होगाओ कि अड़ा है वीज़ को बाएं में जो प्रता है वीज़ को एवाँ वीज़ के इसके अभी बाएं में जो भी जो इसके दोड़ा है वीज़ को एड़ा है।